एक रिपोर्ट और अडानी ग्रुप के शेयर तूफान की तरह हवा में गोते खाने लगे। एक रिपोर्ट और उसके बाद अडानी शेयर ने तहलका मचा दिया है। नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news और स्वागत है आप सभी का आज की बड़ी खबर में। और बड़ी खबर की शुरुआत गौतम अडानी से। देश के जाने माने बिजनेसमैन गौतम अडानी पर जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है, उसके बाद तो गौतम अडानी के लिए ऐसा लग रहा है कि होली और दिवाली बिल्कुल आज ही हो, क्योंकि अडानी को बड़ी राहत कोर्ट से मिली है। और ये तक कहा गया है कि अडानी ने कोई घोटाला नहीं किया, कोई फर्जीवाड़ा नहीं किया है। दरअसल अडानी को जो है फंसाने की कोशिश की जा रही थी, गौतम अडानी के खिलाफ एक साजिश रची जा रही थी। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट जो आई उसको चुनौती सुप्रीम कोर्ट में दी जाती है, जिसमें कहा गया कि हिंडनबर्ग की तरफ से जो कहा गया था अडानी को लेकर ऐसा था ही नहीं। और ऐसे में देखा जा रहा है कि जो गौतम अडानी के शेयर औंधे मुंह गिरे हुए थे, वही गौतम अडानी के शेयर अब रॉकेट की तरह तूफान में, जी हां, गोते खा रहे हैं और आसमान की ऊंचाइयों को चीर रहे हैं। इसके बाद देखा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट से जहां बड़ी राहत गौतम अडानी को लगी है, तो वहीं बीजेपी ने अब कांग्रेस पार्टी पर सवाल दागने शुरू कर दिए हैं। यह कहा जा रहा है कि जो राहुल गांधी संसद में अडानी अडानी मोदी मोदी कह रहे थे, आज उन्हें पता चल गया होगा कि अडानी को लेकर क्या फैसला आया। दरअसल अपने दर्शकों को बता दें, विपक्षी पार्टियां ये जानने की कोशिश कर रही थी कि अडानी और मोदी के बीच का रिश्ता क्या है, और कोर्ट का फैसला आने के बाद पता चल गया कि अडानी और मोदी के बीच वैसा था ही नहीं जैसा विपक्ष कह रहा था। यानी कि अडानी की कंपनियों में पैसा मोदी जी का लगा है या मोदी जी अडानी पर इतने मेहरबान क्यों हैं। तो तमाम अगर तथ्यों को देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है कि जो रिपोर्ट पेश की गई है उसमें सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि अडानी ने कोई फर्जी कंपनियां या इस तरीके का कोई घपला नहीं किया। तो क्या वाकई 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले गौतम अडानी को एक आखिरकार बड़ी जीत मिल ही गई, क्योंकि अडानी मामले को लेकर विपक्ष हमलावर था और यह कहा जा रहा था कि अब अडानी के खिलाफ जेपीसी का गठन होना चाहिए, अडानी के खिलाफ जांच शुरू होनी चाहिए। लेकिन कहीं ना कहीं गौतम अडानी को जो बड़ी राहत मिली है, हालांकि गौतम अडानी का जब से मामला चल रहा था अडानी चुप थे, अडानी किसी के सवाल का जवाब नहीं दे रहे थे। कोर्ट का फैसला आता है उस पर जो है अडानी कहीं ना कहीं सरकार का, कोर्ट का धन्यवाद भी करते हैं। और यह भी कहा जा रहा है कि अडानी के चेहरे पर एक नई मुस्कान देखने को मिली है, क्योंकि गौतम अडानी बीते काफी महीनों से परेशान चल रहे थे। अडानी जो ग्रुप्स थे उनकी हालत खराब हुई पड़ी थी, अडानी के शेयर लगातार निचले पायदान पर थे। लेकिन कहीं ना कहीं जो देखा जा रहा है कि अडानी को जो बड़ी राहत मिली उसके बाद बीजेपी जो है वो बाकायदा अडानी को जो है आ, उनको पूरी तरीके से अगर हम करें सम्मानित कर रही है, अडानी को कहीं ना कहीं शुभकामनाएं दी जा रही है। और मोदी सरकार ने अडानी को शुभकामनाएं तो दी, इसके साथ ही साथ विपक्ष पर सवाल दागते हुए कहा कि अब विपक्षी पार्टियों को यह पता चल गया होगा, उन्हें यह समझ में आ गया होगा कि वो झूठ बोल रहे थे और दरअसल अडानी का वैसा था ही नहीं कुछ जो जो सरकार और मोदी के बीच जो सर, जो जोड़ा जा रहा था। तो क्या 2024 से पहले अडानी की एक बड़ी जीत ने कहीं ना कहीं विपक्षी पार्टियों को पूरी तरीके से जी हाँ जमींदोज कर दिया है? और क्या वाकई अब अडानी मुद्दा हमेशा के लिए दब जाएगा? क्योंकि जब राहत ही कोर्ट से मिल गई और जब कोर्ट ही कह रहा है कि कोई गड़बड़ घोटाला नहीं है, तो अब विपक्ष क्या सबूत दिखाएगा? आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।